नमस्कार, आप देख रहे हैं khabarsabtak।
khabarsabtak। मैं इस वक्त sitamarhi जिला के प्रखंड परसौनी के मैलवार पंचायत वार्ड नंबर 7 में इस वक्त परसौनी से शिवहर जाने वाली सड़क एन एच 104 पे मैं खड़ा हूँ। रविवार के दिन, बीते रविवार के दिन यहाँ एक हादसा हुआ रीना देवी के साथ। रीना देवी सिमरा की हैं, ढाका सिमरा की हैं और उनका ससुराल इस घर में है। कैमरामैन जरा इधर घर की तरफ दिखलाएंगे। ये उनका घर है। रीना देवी सिमरा की हैं, जिनकी शादी 6 साल पूर्व में हुई इसी घर में। यहाँ जो है इस घर में 6 साल से वो रह रही हैं। उनके पास दो पुत्र, अ, दो बच्चे भी हैं। एक छ-, अ, चार साल की बच्ची, अ, बच्चा है, 4 साल का बच्चा है, है नहीं, एक बेटी भी है, यानी दो बच्चे की माँ है रीना देवी। अचानक कल उसके साथ एक हादसा हुआ इस घर में। हम पहले आपको इस घर को दिखलाना चाहते हैं, घर की तरफ जरा हम चलेंगे, देखेंगे। यही वह घर है जिसमें कल रीना देवी, रीना देवी का संदिग्ध हालत में जो है लाश मिला। ये हत्या है, ये हम इस या प्रकृति मौत, इसकी तो हम पुष्टि नहीं करते, लेकिन हम आपको बताते चलें कि ये पप्पू, अ, अ, च-, अ, चन्नू शाह, चन्नू शाह का घर है। घर की स्थिति को आप देखिए, ये घर है जहां रीना देवी 6 वर्ष से रहते हुए आ रही हैं। कल अचानक उनका जो है उनकी मौत हुई, संदिग्ध हालत में मिली, यानी इसका, इसकी जानकारी इनके ससुराल वालों को, यानी, अ, मैके वालों को पता चला। वहाँ से वो लोग भी आए हैं, उनके, उनकी माता भी है यहाँ। कल भी इस बात को लेकर यहाँ एन एच 104 पे यहाँ के लोगों ने रोष व्यक्त किया कि ये हत्या है। हालांकि ये हम इसकी पुष्टि नहीं कर सकते, पुलिस मामले की जांच कर रही है, ये पुलिस का मामला है, जांच का विषय है, इसकी तो हम पुष्टि नहीं कर सकते। लेकिन, लेकिन अभी जो स्थिति है वो हम दिखाना, दिखाना चाह रहे हैं। कैमरामैन को दिखाएंगे कि इधर जो है घर का क्या हालत है। घर की भी स्थिति अच्छी नहीं है। अब हमारे साथ जो है उनकी म-, रीना देवी की माँ है, रीना देवी की माँ है। ये हादसा होने के बाद वहाँ से जो है यहाँ बेटी के पास, बेटी के घर आई है, उनसे भी हम बात करेंगे।
कि इनको कब पता चला, इनसे बात करते हैं। आपका नाम क्या है?
राजकुमारी।
राजकुमारी जी, आपके बेटी रीना देवी के बारे में क्या पता चला कल? कैसे पता चला?
हम ना घरे रही अयली तऽ लोग सब कहता दोसर तीसर फोन कयलक से तोरा बेटीके फूके जाइता।
हाँ हाँ हाँ।
आके मिल लिअ।
हाँ हाँ।
फूके ना अयबू तऽ फुका जाइ। अयली तऽ लाश दहाइत रहे।
ठीक है। अच्छा, फिर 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 क्या हुआ?
हाँ हाँ इहे बात सुनली।
अच्छा, इस जो है इस हैं
मुआ दिया तोरा रीना बेटीके मुआ दिया।
कौन बोला ये?
हाँ। अब के आदमी बोलक हम ना बतौली गाँवमे के दोसर तीसर कहलक।
जैसे कि रीना देवी, राजकुमारी जी जो है रीना देवी की माँ है, इनको यहाँ के लोगों से पता चला कि इनकी बेटी क्या जो है, इनकी बेटी मर गई है और उनका जो है दाह संस्कार के लिए उनको जो है शमशान घाट ले जाया गया है, तो ये वहाँ से चली। आपको इसकी जानकारी कल ही मिली?
एहू बेर खानी ना जानकारी मिलल।
तो बीमार थी क्या?
हाँ, सुनली।
पहले से रीना रीना बीमार थी क्या?
ना किछियो ना।
आपसे कभी बात बात होती थी रीना को?
ना कोना बात करबैत रहलक रीना से।
टेलीफोन टेलीफोन से बात होती तो कितने दिन से कितने दिन से बात नहीं हो रही थी?
ना बात ओकरा घरके आदमी से ना मोबाइल दै छी। बात भेलै कहिया? शिवरात जानै छी ने?
शिवरात्रि।
शिवरात पबनीके ओकरा भियान खुनी बात भेलक।
हम्म,
कहली बौआ गे तऽ कहै तऽ हम फेन बात करऽ अयबै ने तऽ हमरा फेन हमराके मुआ देत। हम तऽ कहै तऽ ओकर ननद हे भाभी बात कऽ लऽ कऽ लऽ ना हवा घरे भैया।
हम्म,
तऽ कहै तऽ नीमन ना बरियौ हम हमराके मुआवे ला सब कहैत हौ।
हम्म।
हाँ मुआवे ला।
नहीं तो ये छः साल के अंदर हम आपको ये बताइए, रीना देवी की माँ हैं आप, आपने जो है इस तरह का कुछ पारिवारिक विवाद या घर में किसी तरह का कोई मामला ऐसा कोई इसको लेके जो है, नहीं इस तरह का जो है घर में किसी मामले को लेकर, विवाद को लेकर, सुनिए, विवाद को लेकर क्या अभी कभी रीना आपकी बेटी ने इस बात को कहा कि छः साल हो गए, दो बच्चे भी हैं इस घर में, जो है छः साल से आपकी बेटी रह रही हैं, इससे पहले क्या कोई इस तरह की बात आई कि जो लड़ाई झगड़ा है वैसा कुछ बात हो?
बीमारी ना रहलक हमर बौआ। देखू ने रोड लड़ाई झगड़ा कहैत लग कि तू अपना महतारी से कहियो बात कऽ लेबै तऽ मुआके फेंक देबौ।
रीना देवी के यहाँ पहुँचने के बाद जब जैसे ही रीना देवी के माँ और परिवार वालों को जब ये पता चला कि उसकी बेटी का बेटी का जो है लाश फूंका जा रहा है, इस बीच जो है रीना देवी रीना देवी की माँ राजकुमारी देवी अपने और भी एक बेटे के साथ, बेटे बेटे भी, इनका बेटा भी आया था और भी गांव के लोगों के साथ यहाँ जब पहुंची तो मामला दूसरा था। यहाँ के आस पड़ोस, इस घर के आस पड़ोस रहने वाले लोगों ने भी इस चीज़ की चिंता जताई और कहा कि ये बहुत गलत हुआ है और अक्सर इस तरह की इनके साथ मारपीट की जाती रही है। हम यहाँ के कुछ पड़ोसी लोगों से बात करेंगे, आसपास के लोगों से, कि आखिर क्या मामला है, उनको क्या पता है इसके बारे में।
हाँ, क्या नाम है आपका?
फूला देवी।
फूला देवी जी, कहाँ रहती हैं आप?
वही जमन वही जमन पुल के साइड में बाहरी आदमी है हम हैं मुस्लिम हैं।
जी जी हाँ।
हाँ तो हम उस आके बैठा उठा अथी वो जमन खेती बाड़ी करता है।
यहाँ आके किराया पर रहती है।
ठीक है ठीक है। आप ये बताइए कि ये हादसा जो हुआ है इसके बारे में आप कुछ जानकारी है, कैसे क्या हुआ?
जानकारी इहे है जे फटाफट चललै ना तो हम सुत के उठली तो हम कहली केने कथी फटाफट उठै छै।
क्या फटाफट हुआ?
जे मारे लगा मारता था।
हम्म,
मार के उस जमन बैठ जाया उहे सब सारा पैना सब भुजरी भुजरी कर दिया मार के उसी जमन बैठ जाया।
जी जी हाँ।
हाँ बैठ गया हाँ।
जैसा कि जो है ये कह रही हैं कि उनके साथ मारपीट होती थी जरा हाँ।
हम उसका पैना छीनने गया तो हमको कहता है भागिए भागिए हमरा अंगना में से। तो हम अंगना में से निकल गया।
हम्म हम्म।
उसका मतारी के हम पाँच सौ गाड़ी दिया।
अच्छा ये बताइए ना कि कल वाले में हादसे में कल कल वाला बताइए।
हाँ। कल वाला बात उसका तो मार के की करा जो सकरा चूर कर दिया ये अंगना में।
आप मारते हुए देखें।
हम अयली तऽ तौले ओकरा सब लोग सब ओकर गोतनी दियादिनी सब उठा पठा के मुमाई के गाँव जूझ फेन उन सब निकाललै अयली तऽ हमहूँ देखलियै ओकरा खड़ा करैली ओकरा डाँड़मे साया पेन्हैली लुगा सब खोलली सब कुछ कैली झूला उला पेन्हैली आ उसका की करा जे लंगे कऽ के की करा जे खाली साया पहना के उसका बाँस में ले जाके की करा जे फूका।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। ओ, तो कितने लोग साथ साथ में गए थे वहाँ फूकने?
कोनो लोग न था एगो उस था आ ऊ में ओकर मतारी था।
ओ हाँ। उसकी माँ भी थी?
हाँ उसका माई भी था और उसका पितिया भी था एगो हाँ।
ओ, जी जी। जी जी। चलिए हम आप और भी यहाँ लोग खड़े हैं उन लोगों से भी बात करेंगे। ये भी पास में ही इनके रहते हैं। इस घर के महज जो है पाँच मीटर की दूरी पे इनका भी घर है। इनसे भी जानते हैं कि कल जो हादसा हुआ कल जो हादसा हुआ कैसे हुआ क्या इस तरह का इनसे हम पता करते हैं। आ, क्या नाम है आपका?
जी पूजा देवी।
पूजा देवी जी ये कल जो हादसा हुआ है ये काफ़ी खौफनाक हादसा है। ऐसा नहीं होना चाहिए इस समाज में आखिर कोई अपनी बेटी किसी दूसरे घर को ब्याह कर ब्याहा जाता है तो इस तरह का जो है बर्ताव नहीं होना चाहिए। हर समाज में हर समुदाय में हर धर्म में जो है बेटी है बहू है नहीं इस तरह से जो है किसी के भी बेटी के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए।
जी।
आप ज़रा ये बताइए कि कल जो मामला हुआ कल जो रेणु देवी रेणु देवी है?
रीना देवी।
रीना देवी रीना देवी जिनके पास दो बच्चे हैं।
जी।
नहीं दो बच्चे हैं। आप ज़रा ये बताइए कि उनके साथ क्या मामला हुआ? कल का मामला बताइए कल क्या हुआ?
जी कल का मामला जो हुआ हम लोग को घर तो वहाँ बर्फ़ फैटी के पास है। या वहाँ से जब लाश आया सीतामढ़ी से तब हम लोग को पता चला। तो हम लोग आए हैं तो लाश उठा के अगना में वहाँ पर रख दिया पप्पू पप्पू शाह। उसके बाद हम सब तो हमको लोग सब बोला कि तू सब कथी करै छा तू सब भाग जाना तो ये सब फंसा देतो। तो हम सब तो भाग गए। तो उधर चल गए अपना घर पे वहाँ बर्फ़ फैटी हमारा घर।
अच्छा इसको जो है एक चीज़ बताएँगे आपकी जो है उसको जो है सीतामढ़ी से लाश आया। तो क्या उसको जो है सीतामढ़ी ले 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 जाया गया होगा तभी लाया?
जी।
तो सीतामढ़ी जो है बीमार थी क्या वो?
बीमार था या ये हमको पता नहीं है लेकिन नाक में सूजन लगा था देखे वहाँ से उतारा था।
हम्म हम्म। उतारा तो आ, नाक में ऑक्सीजन लगा हुआ था।
जी।
हाँ, फिर क्या हुआ?
उसके बाद यहाँ रख लिया तो उसके बाद हम सब चले गए।
हम्म हम्म
उसके बाद कि वहाँ पर आग उठा ना तब हम लोग उधर से गए देखने तब फूक दिया था रख के जी वहाँ से ढिढोरा
हम्म जी फूंक दिया हुआ था। हाँ। आप एक चीज़ बताइए एक चीज़ हमको और बताइएगा कि क्या ये जो है जो पप्पू शाह है पप्पू शाह ये जो है यानी हमेशा मारपीट क्या करता था करता था बच्चों के साथ?
जी। हाँ घर में तो मारपीट हमेशा होता था इसको। इसको बहन वहन रहती है वो सब के कारण इसको घर में हमेशा झगड़ा होता है।
हाँ। जी जी जी।
जी।
ठीक है अब हमारे साथ जुड़ चुकी हैं आपका क्या नाम है?
जयलस देवी जयलस देवी।
आ, जय? जयलक्ष्मी देवी जरा आप ये भी बताइए आप ही आप भी बताइए कि यहाँ जो हादसा हुआ कल जो हादसा हुआ रेणु कुमारी के साथ रेणु देवी के साथ ये क्या आप किस तरह का मामला है? किस तरह से देख
हम देखे नहीं रो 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 रोइत रहे नहीं ना तऽ हम अपना घरे से अकानली से ओकरा मारै छै से जानो रोइ छै।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
इहे बातके माने हम अथी कयली तऽ आबे न दै छै ओकरा घर से परुका मारलै।
हम्म
तऽ हमर पति बोललै से केकरो ओहो तऽ बेटी न है काहे ला केकरो मारै छै?
हम्म
तऽ हम मारम चाहे ना मारम तोरा एबरे बीचमे बोललाके मतलब न हो। तऽ ओकर महतारी पाँच सौ बेइज्जत कैले तऽ ओहिया से हमरा एकरा घर से बोलचाल न है।
ओ
लेकिन हमनी सब सुनलियै आ कानली मारलै हँ तऽ ओ रोइ छै लेकिन हमनी सब अन्दर न अलियै। आ ओकरा बाद हमरा बेटीके जाइके रहै हॉस्टलमे देखे। चल गेली हॉस्टलमे से अलियै ने तऽ हमर बेटी कहलै माय गे से भाभी मर गेलै। हम कहलियै मर गेलै तऽ हम मर गेली।
ओ हम्म
बस इहे तक हमनी सब दोबारा लाशो देखे हमनी न अयली।
ठीक है ठीक है। आगे चलते हैं हम एक आ, और भी हैं एक महिला उनसे बात कर लेते हैं। आ, बताइएगा आपका क्या नाम है?
मंजू देवी।
मंजू देवी जी कल के हादसे के बारे में कुछ पता है क्या?
कल के बारे में हमसब माने सुबह उठै छी तऽ सारा आदमी निकसारी जाइ छी ने तऽ हमसब सुबह सुति कऽ उठि कऽ निकसारी ओरी गेली तऽ एकरा अङ्गनामे खूब मारामारी होइत रहै।
जी जी हाँ। हम्म हम्म।
तऽ खूब मारामारी होइत रहै खूब हल्ला होइत रहै तऽ हम अयली तऽ सुबह कितने छओ बजेके छओ बजे करीब।
कितने बजे की बात है जो? छः बजे के करीब जो है मारपीट हो रहा था।
तऽ बहरी ओहरी से हम अयली तऽ माल लेकर के दूरा पर अयली तऽ वहाँ पर रोड पर खड़ा होकर के अयली तऽ यहाँ पर खूब झगड़ा झुगड़ी होइत रहै।
हम्म हम्म हम्म
आब ओकरा बाद से की कहलै एहि बेर खानी दुनू बेटा महतारी मिलके की कलकै न कलकै हमसब भैंसी लेके सरेमे चल गेली।
जी जी।
आब ओकरा बाद उधर भैंसी लेके चल गेली चराबे उधर बैठके भैंसी चराबैत रही। तऽ माने ओने लाश गाछीमे लाशमे आग धऽ लेली लाश ढहाए लगलै ने तऽ हमसब वहाँसँ अयली तऽ वहाँ जाके हमसब देखली तऽ हमसब कहली से इतना नाजायज करै छै ओकर बाप महतारीके न बोललकै आ लाशमे आग फूँक देलै सा। तब महा फायर हो गेलै हमरे सब पर गाड़ी उड़ी देबे लगलै दुनू बेटा महतारी भाग गेलकै। दुनू बेटा महतारी भाग गेलै आ एकरा सबसँ हमरा सबसँ बोलचाल न रहै छै। जी एकरा सबसँ हमरा सबसँ बोलचाल नहि ओ अपनाके हमसब अपनाके रहै छी हाँ। इतने तक हमसब देखली इतनाके बाद हमसब न देखली से अब क्या चीज़ से मारा नहीं मारा से ई हमसब नहीं देखा ठीक है हाँ।
हम्म जी जी।
हमसब सरे में चल गई आ उ जब आ लाश में आग धरा दिया ना तब हम सरे में से आए तो हम कहली से ओकरा बाप जब मरिए गया है ना तो ओकर बाप महतारी के खबर करके बोलवा देता तो कहा ओकर बाप महतारी के खबर हो गेलै।
हम्म।
हाँ इतने तक हमसब देख ली।
हाँ जैसा कि रीना देवी के रीना देवी के साथ जो मामला है ये मामला से ये ये तो दिखता दिख रहा है साफ दिखता है कि उसके साथ जो है मारपीट का मामला है। दूसरी तरफ जब इस तरह का हादसा अगर हुआ तो उसके मैके वालों को, रीना देवी के पिता को, माता को, भाई को भी इनके द्वारा जो है बताना चाहिए था। जो कल का जो हादसा है, रीना देवी के साथ का जो हादसा है, उसमें रीना देवी के भाई के द्वारा ये बताया जा रहा है कि रीना देवी की शादी में जहेज के रूप में, दहेज के रूप में पप्पू जी, पप्पू शाह द्वारा जो है मोटरसाइकिल मांग, मांगने की बात आई है, जिसमें उनके भाई ने जो है, रीना देवी के भाई ने कहा है कि पप्पू अक्सर हमसे जो है मोटरसाइकिल के लिए आ, बोला करता था।
था।
हम्म, ये हत्या कैसे हुई है?
ये मेरा बहन था ठीक है।
हम्म।
दहेज के कारण घर में विवादी हुआ।
हम्म।
आज छः महीना से चल रहा है। मोटरसाइकिल बाइक मांगने का युग में ये हत्या हुआ है।
हाँ, पप्पू शाह की अगर बात करें तो पप्पू शाह का जो है यहाँ समाज के जो लोग हैं उनसे बात करने के बाद ये साफ जाहिर होता है कि पप्पू का जो प्रवृत्ति है, उसका जो चाल चलन है वो बिल्कुल कुशल नहीं है। और यहाँ पे कुछ लोग हैं, जैसे अभी हमारे साथ जो हैं, क्या नाम है सर आपका?
हमारा नाम सर विनय है।
विनय जी हैं। कहाँ मकान है सर आपका?
सर हमारा यहीं है धनकौल है उस पार है।
जी जी।
सर हम ये कहना चाहते हैं यहाँ उस पूरा समाज उससे परेशान है है ना?
जी जी हाँ हाँ।
उसको इस यहाँ पर रहने का कोई अधिकार नहीं है।
हम्म हम्म।
छः महीने का गर्भवती औरत है उसको भी मतलब ज़िंदा जलाने का पूरा मतलब जला ही दिया।
हाँ हाँ।
ऐसे पूर्व भी मतलब कई घटना ही कर चुका है हत्यारा है वो।
जैसे?
है ना? जिसे इन औरत का मतलब यहाँ पे पति हो गया उसको काम करने के बहाने ले गया उसको जान से मार के एक डेढ़ कट्ठा ज़मीन दे करके उसको मैनेज कर लिया गया है ना? ऐसा कई घटना वो कर चुका है।
हम्म हम्म।
इसलिए यहाँ रहने का उसको कोई हक नहीं है है ना?
हम्म
हम मांग चाहते हैं यही कि मतलब उसको फांसी हो है ना?
सख्त से सख्त सजा हो।
सख्त से सख्त सज़ा हो जो भी हो जी है ना?
जी जी।
यही मांग चाहते हैं यहाँ और यहाँ यहाँ रहने का उसको कोई हक नहीं है।
यानी इसका जो है पप्पू का जो है इस यानी ये पहला घटना नहीं है इस घर का,
नहीं पहला घटना सर नहीं है है ना? हम उस लोग का जी जी कई
इससे पूर्व में भी यहाँ घटनाएं हुई हैं जिसके जिसका जैसा कि श्रीमान बता रहे हैं कि पप्पू जो है, पप्पू शाह, पप्पू शाह का ये पहला कोई घटना नहीं है, पहला मामला नहीं है। इससे पूर्व में इन्होंने कहा है कि यहीं पे इनके पड़ोसी के साथ हत्या का मामला हुआ। हम इस चीज़ का जो है पुष्टि तो नहीं करते हैं हत्या उनके द्वारा हुआ या नहीं हुआ, लेकिन लेकिन हम उनसे हम उनसे एक बात करेंगे। पप्पू शाह के द्वारा ये पहली घटना नहीं है, इससे पहले भी बहुत सारी घटनाएं हुई हैं, हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, हमारे साथ जुड़ चुकी हैं।
इन्हीं का पति था।
आ, क्या ना, क्या नाम है आपका?
पूर्व में घटना
आपका नाम क्या है?
अंजना देवी है।
अंजना देवी, आप जो है, आपका घर कहाँ पे है?
राजा परसौनी मस्जिद तर है।
मस्जिद मस्जिद के पास। अभी आप कहाँ रह रही हैं?
वहीं रह रहे।
वहीं रह रहे हैं। तो इनके साथ जो है, पप्पू के साथ क्या आपका भी पति का कुछ मामला था क्या?
ये था कि काम के मामला में था कि उसका बुला के नहीं ले गया मेरा काम पर कि से बोलू चलो पिलो खियाइयो तो नहीं पिया खियाया तो उसका ले गया शिवहर शिवहर गया तो बोला कि इसे छोड़ दो मेरा मामी कने।
आगे चलिए, अरे आगे करो ना उस पर।
तो बोला कि मामी कने मत चल कि दूसरा बाराती हम बाराती करे जाइ छी तो यह बाराती की कीजिएगा कि चलो मेरा साथ बाराती कीजिएगा ऐसा कि कबो ज़िंदगी में कबो नहीं देखिएगा। उसका बाद भर रात हम पैरा ताका ना बिहान खूनी खोजी किया तो इसका से आए पूछे तो बोला कि नहीं हमको बेटा ले गया ना देवर ले गया। जब हम इतना बात बोल के और जब हम अपना दूरा पर नहीं पहुँचा था कि तो इसका बेटा आया था ना तो मार के आ बाउंड हड्डी तोड़ के रोड पर छोड़ दिया। रोड पर छोड़ दिया तो इसका देवर गया ना तो बोला कि जाओ अपना पति के ले आओ। तो हम बोले कि भाई जी सोने दो, जब इसका निशा टूटेगा तो आएँगे। तो इसका तो मार दिया। अला के बाद में उसका जब हम दवा दारू कर दिए ना तो बाउंड हड्डी टूटला के बाद में इस बोला कि मोबाइल पर से पप्पू आया अशोक मिल के दोनों गोटा मार दिया है।
हम्म, हम्म।
मारला के बाद अभी दोनों गोटा जब हम लाश लेके आए तो अपना अपना साइड हो गया।
तो उसको इस बात को लेके जो है पुलिस कार्रवाई हुई कि नहीं? पप्पू पे कार्रवाई हुआ था, क्या मामला हुआ फिर?
हुआ था। मेरा साथ पुलिस लड़ रहा था, मैंने सरकार ले लिया केस।
जैसा कि आपको बताते चलें कि पप्पू शाह जो है, एक ही मामला नहीं है, पप्पू शाह के द्वारा ये महिला जो यहाँ खड़ी है, इनके भी पति के साथ जो है हत्या का मामला आया। उस मामले को लेकर या आप बता, हम आपको बताते चलें कि ये इतनी बेबस औरत है कि इनके, इनको जो है न्याय के लिए सरकारी वकील की व्यवस्था करनी पड़ी। सरकारी वकील भी लड़े और बाद में इनको जो है कुछ मुआवजा देकर, मुआवजा लेकर, मुआवजा मिला।
मेरा पूछ लीजिए, मेरा मैं मुआवजा में हुए डेढ़ कट्ठा ज़मीन दिया है, पचास हज़ार हुए रजिस्ट्री।
क्या मुआवजा मिला आपको? हाँ, पप्पू जी, पप्पू शाह द्वारा, पप्पू शाह द्वारा इनके पति के हत्या को लेकर समझौता कहिए या फैसला कहिए, उसमें इस विधवा को महज क्या मिला?
कुछ नहीं दिया है, इतना इतना को बच्चा लेकर हम बउआ रहे थे, कुछ नहीं दिया है।
क्या मिला आपको?
वह डेढ़ कट्ठा ज़मीन दिया है, पूछिए मेरा सामने में।
डेढ़ कट्ठा जमीन मिला। और आपको बताते चलें, ये पहला मामला बिल्कुल नहीं है। जैसा कि यहाँ के जो भी लोग हैं, जो भी समाज हैं, इसके इस प्रवृत्ति से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। आ, दूसरी तरफ मैं इस चैनल के माध्यम से, khabarsabtak के माध्यम से सरकार से जो है निवेदन करूंगा कि एक तरफ सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दे रही है, दूसरी तरफ आखिर उसी बेटी के साथ दहेज के मामले को लेकर, दहेज के मामले को लेकर या उनके साथ और भी जो है समाज, समाज में जो है अत्याचार हो रहा है, इसके लिए सरकार कोई विशेष ऐसा कानून बनाया जाए, बनाए जिससे इस तरह की हत्याएं को रोकी जा सके।
और ऐसे मामलों को लेकर प्रशासन और सरकार और व्यवस्था को कुछ ऐसा ठोस कदम उठाना चाहिए जिससे इस तरह की घटनाएं रुक सके। मैं आपको बताता चलूं कि विकास यात्रा के दौरान अभी जो है माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार द्वारा दहेज प्रथा को लेकर भी जो है बहुत सारे जागरूकता अभियान चलाए गए, लेकिन ये धरातल पे कहीं से दिख नहीं रहा है। यहाँ की सरकार नीतीश कुमार से मैं इस चैनल के माध्यम से कि ऐसे लोगों के लिए, ऐसे लोगों के लिए सख्त से सख्त कानून बनाया जाए ताकि इससे समाज में इस तरह की कुरीतियाँ ख़त्म हो। कैमरामैन देवराज संतोष के साथ मैं हूं सादिक रियाज, आप देख रहे हैं khabarsabtak।